Best 5G phone under thirteen thousand. देखिए बारह हज़ार तेरह हज़ार के बजट में maximum phone 4G phone है। और ऐसा नहीं है कि 5G phone नहीं है 5G phone भी है। लेकिन जैसा फीचर्स होना चाहिए इस बजट के हिसाब से वैसा फीचर सभी 5G phone में देखने को नहीं मिलता है। फिर भी मैंने पांच सबसे बेस्ट 5G smartphone को सिलेक्ट किया है इस video में, जिसे आप खरीद सकते हैं अभी के टाइम पे तेरह हज़ार के आसपास में। इसमें पावरफुल चिपसेट मिलेगा, अच्छा कैमरा होगा, अच्छा डिस्प्ले मिलेगा, उसके साथ साथ हाई रिफ्रेश रेट होगा वन ट्वेंटी तक का, फास्ट चार्जर का सपोर्ट मिलेगा एंड बड़ा रैम स्टोरेज भी होगा। तेरह हज़ार के बजट के हिसाब से इनमें सभी फीचर्स एकदम तगड़ा लेवल का दिया गया है। और इन सभी फोन के छोटी से बड़ी स्पेसिफिकेशन को डिटेल्स में बताएंगे आज के इस video में, तो video को बिना स्किप किए video को लास्ट तक देखते रहिएगा। तो चलिए देख लेते हैं आज का video को। अपने लिस्ट का पहला 5G phone आता है इन्फिनिक्स की तरफ से, इन्फिनिक्स हॉट 20 5G। अगर आपको तेरह हज़ार के अंडर में प्योर 5G smartphone चाहिए तब आप इस फोन को भी ले सकते हैं। एंड फीचर्स वगैरह भी इस फोन का एकदम तगड़ा लेवल का मिलेगा। क्या स्पेसिफिकेशन इस फोन में दिया गया है, चलिए एक एक करके डिटेल्स में जान लेते हैं। अब इसमें 6.6 इंच का full HD plus IPS display देखने को मिलेगा। इसमें 120 हर्ट्ज का higher refresh rate and 180 hertz का टच सैंपलिंग रेट दिया गया है। 500 नीट्स का ब्राइटनेस एंड इसके ऊपर पांडा ग्लास का प्रोटेक्शन भी मिलेगा। देखिए बारह हजार तेरह हजार वाले फोन में वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिल रहा है तो काफी अच्छी बात है। ये डिस्प्ले भी इस फोन का बढ़िया मिलेगा। अब बात करते हैं इस फोन का प्रोसेसर का। इसमें मीडियाटेक डायमेंसिटी 810 वाला एक अच्छा पावरफुल 5G chipset मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, यह एक 5G chipset है एंड यह चिपसेट 6 नैनोमीटर के आर्किटेक्चर पर बना हुआ है और लगभग 3 लाख के आसपास इस फोन का अंतुतु स्कोर भी है। इस बजट के हिसाब से नो डाउट प्रोसेसर काफी पावरफुल मिलेगा। प्रोसेसर ऐसा है अगर आप इस फोन में गेमिंग भी करना चाहे तो वो कर सकते हैं। बेसिकली ये प्रोसेसर पंद्रह हजार सोलह हजार वाले फोन में देखने को मिलता है, बट यहाँ पे मिल रहा है तो अच्छी बात है। अब बात करते हैं इस फोन का बैटरी का, तो इसमें फाइव थाउजेंड एम एच का बैटरी मिलेगा जो कि सपोर्ट करता है एटीन वाट का चार्जर को। इस बजट के हिसाब से इस चार्जर को एक एवरेज टाइप का चार्जर कह सकते हैं, ज्यादा बढ़िया भी नहीं है और ज्यादा खराब भी नहीं है। अब बात करते हैं इस फोन का कैमरा का, तो फोन के बैक साइड दो कैमरा मिलेगा। प्राइमरी कैमरा पचास मेगापिक्सल का है, सेकंड कैमरा ए आई लेंस है और सेल्फी कैमरा वो एट मेगापिक्सल का है। प्राइमरी कैमरा का 1.6 का अपर्चर है और आप रियर एंड फ्रंट कैमरा से मैक्सिमम 1080p पर वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं 30 एफपीएस पर। और इस बजट के हिसाब से नो डाउट कैमरा सही मिलेगा। रैम स्टोरेज की बात करेंगे तो इनमें सिक्स जीबी का रैम एंड वन ट्वेंटी का इंटरनल स्टोरेज मिलेगा और आप मैक्सिमम वन टीबी तक का मेमोरी को इसमें लगा सकते हैं। बिल्ड क्वालिटी की बात करेंगे तो प्लास्टिक बॉडी के ही साथ ये फोन आता है। प्लास्टिक का बैक, प्लास्टिक का फ्रेम दिया गया है। डिजाइन वाइज ये फोन दिखने में काफी बढ़िया लगता है। 204 ग्राम इस फोन का वेट एंड 8.9 mm का थिकनेस है। वेट और थिकनेस लगभग ठीक ठाक ही है और इसमें 3.5 mm वाला हेडफोन जैक मिल जाएगा। डेडिकेटेड स्लॉट भी दिया गया है, आप दो सिम एंड एक मेमोरी कार्ड को एक साथ लगा सकते हैं। इसमें फेस अनलॉक का सपोर्ट मिलेगा और साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट का सेंसर भी दिया गया है। यूजर इंटरफेस की बात करेंगे तो XOS 10.6 के साथ आता है जो कि एंड्रॉइड 12 पर बेस है। और फाइनली बात करेंगे प्राइस का, तो इस फोन का बेस वेरिएंट का प्राइस फिलहाल के टाइम पे साढ़े ग्यारह हजार रुपया है। टॉप वेरिएंट का प्राइस फिलहाल के टाइम पे साढ़े तेरह हजार रुपया है। तो आप अपने बजट के हिसाब से वेरिएंट को चूज कर सकते हैं। ये दोनों वेरिएंट एक अच्छा वैल्यू फॉर मनी स्मार्टफोन हो सकता है आपके लिए। अगर आप इस फोन को लेना चाहे तो ले सकते हैं, अदरवाइज चलिए video में आप थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे अपने लिस्ट का अगला फोन का।
अपने लिस्ट में अब आता है वीवो की तरफ से Vivo T two X five G. जी हाँ दोस्तों, ये फोन हाल ही फिलहाल में लॉन्च हुआ है। सबसे अच्छी बात यह है कि ये फोन भी आपको तेरह हजार रुपया में ही मिल जाएगा। और बात रहा फीचर्स वगैरह का, तो don't worry, features वगैरह इस फोन का एकदम तगड़ा लेवल का मिलेगा। चलिए देखते हैं इस फोन का फीचर्स को। अब इसमें भी six point five eight inch का full H D plus I P S L C D display देखने को मिलेगा, जो कि वाटर ड्रॉप नॉच के साथ आता है। इसमें नॉर्मल सिक्सटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट एंड साढ़े छह सौ निट्स का ब्राइटनेस भी दिया गया है। रिफ्रेश रेट इस बजट के हिसाब से ठीक ठाक ही है, ब्राइटनेस बढ़िया मिलेगा। अगर आप इस फोन को धूप वगैरह में भी यूज करते हैं तो कोई भी दिक्कत वहां पे नहीं होगा। और ध्यान में इस चीज को रखिएगा कि इस फोन का डिस्प्ले जो है ना वो वाटर ड्रॉप नॉच के साथ आता है, जो दिखने में थोड़ा सा ओल्ड लगता है। खैर इससे कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। कैमरा की बात करेंगे तो इस फोन के बैक साइड जो है ना दो कैमरा मिलेगा। प्राइमरी कैमरा पचास मेगापिक्सल का है, सेकंड कैमरा दो मेगापिक्सल का है जो कि डेप्थ सेंसर है। और सेल्फी कैमरा ज्यादा मेगापिक्सल का नहीं है, एट मेगापिक्सल का ही है। मेन कैमरा का वन पॉइंट एट का अपर्चर है और आप रियर एंड फ्रंट कैमरा से मैक्सिमम टेन एटी पी पर वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं थर्टी एफ पी एस पर। एंड खास करके इस फोन का प्राइमरी कैमरा जो है ना काफी बेटर मिलेगा। इसके अलावा सेल्फी कैमरा भी इस बजट के हिसाब से ठीक है। आई मीन इस बजट के हिसाब से कैमरा जो है ना आपको बेटर मिल जाएगा। तो अब बात करते हैं इस फोन का परफॉर्मेंस एंड पावर हाउस का। तो इसमें मीडियाटेक डायमेंसिटी सिक्सटी ट्वेंटी वाला एक अच्छा पावरफुल फाइव जी चिपसेट मिलेगा, जो कि यह एक लेटेस्ट प्रोसेसर है। तो यह एक फाइव जी चिपसेट है एंड यह चिपसेट सेवन नैनोमीटर के आर्किटेक्चर पर बना हुआ है। तीन लाख बीस हजार के आसपास इस फोन का अंतुतु स्कोर भी है। इस बजट के हिसाब से प्रोसेसर नो डाउट पावरफुल है। अगर आप इस फोन में गेमिंग भी करना चाहे तो वो कर सकते हैं। इस फोन का प्रोसेसर आपको बढ़िया मिल जाएगा। बैटरी की बात करेंगे तो इनमें फाइव थाउजेंड एम एच का बैटरी मिलेगा, जो कि सपोर्ट करता है एटीन वाट का चार्जर को। इस बजट के हिसाब से इस चार्जर को ठीक ठाक चार्जर कह सकते हैं। बात करते हैं इस फोन का रैम स्टोरेज का, तो इसमें फोर जीबी का RAM and one twenty eight GB का इंटरनल स्टोरेज मिलेगा। इनमें L P D D R four X का RAM and U F S two point two का स्टोरेज टाइप भी दिया गया है। तो ये चीज काफी बढ़िया है। इसके अलावा बात करते हैं इस फोन का बिल्ड क्वालिटी वगैरह का। तो ये फोन भी पॉलीकार्बोनेट बॉडी के ही साथ आता है, यानी कि प्लास्टिक का बैक, प्लास्टिक का फ्रेम दिया गया है। दिखने में ये फोन जो है ना काफी खूबसूरत लगता है। पर्सनली इस फोन का लुक डिजाइन मुझे काफी पसंद आया। Eight point one five M M का थिकनेस है, जो कि काफी पतला सा फोन है और एक सौ चौरासी ग्राम इस फोन का वेट है। वेट को लाइट वेट कह सकते हैं। वेट और थिकनेस भी इस फोन का काफी सही है। बिल्ड क्वालिटी एंड डिजाइन वगैरह इस फोन का काफी बढ़िया मिल जाएगा। अगर आपको एक अच्छा खूबसूरत दिखने वाला स्मार्टफोन चाहिए तब आप इस फोन को भी ले सकते हैं। इसके अलावा इनमें थ्री पॉइंट फाइव एम एम वाला हेडफोन जैक मिलेगा, हाइब्रिड स्लॉट भी दिया गया है, जिससे आप दो सिम या फिर एक सिम एक मेमोरी कार्ड को एक साथ लगा सकते हैं। सिक्योरिटी के लिए फेस अनलॉक का सपोर्ट मिलेगा और साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट का सेंसर भी दिया गया है इसमें। और यूजर इंटरफेस की बात करेंगे तो फनटच ओएस थर्टीन के साथ आता है, जो कि एंड्रॉइड थर्टीन पर बेस है। इनमें L P D D R four X का RAM and U F S two point two का स्टोरेज टाइप भी दिया गया है। तो आइए फिर बात कर लेते हैं आखिरी में इस फोन का प्राइस का। तो ये फोन आपको तीन वेरिएंट में मिलेगा। पहला आता है चार एक सौ अट्ठाईस, जिसका प्राइस फिलहाल के टाइम पे बारह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपया है। दूसरा वाला वेरिएंट है छह एक सौ अट्ठाईस, जिसका प्राइस फिलहाल के टाइम पे चौदह हजार रुपया है। एंड आखिरी में आता है आठ एक सौ अट्ठाईस, जिसका प्राइस फिलहाल के टाइम पे सोलह हजार रुपया है। जैसा इस फोन में फीचर्स वगैरह है उस हिसाब से इस फोन का बेस वेरिएंट ही आपके लिए अच्छा वैल्यू फॉर मनी स्मार्टफोन हो सकता है, because सोलह हजार रुपया में इससे भी अच्छा अच्छा फोन मिल जाएगा। तो इसलिए अगर आप इस फोन को लेना चाहते हैं तो इस फोन का बेस वेरिएंट को ही लीजिएगा, अदरवाइज आपकी मर्जी, आप अपने बजट एंड रिक्वायरमेंट के हिसाब से इस फोन को भी ले सकते हैं। तो फिर चलिए video में आप थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं अपने लिस्ट का अगला फोन का।
तो अब आता है रियलमी की तरफ से Realme Narzo 50 5G। Phone का प्राइस जो है ना बराबर एक जैसा नहीं रहता है, घटता बढ़ता ही रहता है।
जी। है।
कभी इस फोन का प्राइस तेरह हजार रुपया रहता है, कभी साढ़े तेरह हजार रुपया रहता है, कभी कभी चौदह हजार रुपया भी हो जाता है। तो अगर आपको इस बजट में एक अच्छा 5G smartphone चाहिए तब आप इस फोन को भी ले सकते हैं।
हैं।
क्या स्पेसिफिकेशन देखने को मिलेगा इस फोन में, चलिए जानते हैं। अब ये फोन पॉलीकार्बोनेट बॉडी के साथ आता है, प्लास्टिक का बैक, प्लास्टिक का फ्रेम दिया गया है। एट पॉइंट वन एमएम का थिकनेस एंड एक सौ नब्बे ग्राम इस फोन का वेट है। ये फोन काफी पतला फोन है, दिखने में भी काफी बढ़िया लगता है, डिजाइन वगैरह काफी बढ़िया है इस फोन का। इसके अलावा इनमें थ्री पॉइंट फाइव एमएम वाला हेडफोन जैक मिलेगा, स्टूडियो स्पीकर भी मिलेगा, हाइब्रिड स्लॉट दिया गया है जिससे आप दो सिम या फिर एक सिम एक मेमोरी कार्ड को एक साथ लगा सकते हैं। इसमें फेस अनलॉक का सपोर्ट मिलेगा और साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट का सेंसर भी दिया गया है। ये फोन Realme UI 3.0 के साथ आता है जो कि एंड्रॉइड 12 पर बेस है। अब डिस्प्ले की बात करेंगे तो इनमें 6.6 इंच का full HD plus IPS LCD display देखने को मिलेगा, जिसमें 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट दिया गया है एंड 600 निट्स का ब्राइटनेस भी मिलेगा। इस बजट के हिसाब से डिस्प्ले जो है ना इस फोन का सही मिलेगा एंड स्मूथनेस ब्राइटनेस वगैरह भी ठीक है। परफॉर्मेंस की बात करेंगे तो इनमें मीडियाटेक डायमेंसिटी 810 वाला चिपसेट मिलेगा। यह एक 5G chipset and यह चिपसेट 6 नैनोमीटर पर बना हुआ है और लगभग 4 लाख के आसपास इस फोन का अंतुतु स्कोर भी है। तेरह हजार चौदह हजार के फोन में अगर ये प्रोसेसर मिल रहा है तो बढ़िया है। प्रोसेसर ऐसा है कि अगर आप इस फोन में गेमिंग भी करना चाहे तो वो कर सकते हैं। बैटरी की बात करेंगे तो इनमें फाइव थाउजेंड एमएच का बैटरी मिलेगा जो कि सपोर्ट करता है थर्टी थ्री वाट का चार्जर को। लगभग सिक्सटी से सेवेंटी मिनट में ये चार्जर आपके फोन को फुल चार्ज कर देगा एंड इस बजट के हिसाब से चार्जर को बढ़िया चार्जर कह सकते हैं। कैमरा की बात करेंगे तो इस फोन के बैक साइड दो कैमरा मिलेगा। प्राइमरी कैमरा 48 मेगापिक्सल का है, सेकेंडरी कैमरा 2 मेगापिक्सल का है, सेल्फी कैमरा वो 8 मेगापिक्सल का है। मेन कैमरा का 1.8 का अपर्चर है और आप रियर एंड फ्रंट कैमरा से मैक्सिमम 1080p पर वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं 30 एफपीएस पर। एंड खास करके इस फोन का प्राइमरी कैमरा बेटर मिलेगा और वैसे भी इस बजट के हिसाब से कैमरा सही है इस फोन का भी। रैम स्टोरेज की बात करेंगे तो फोर जीबी का रैम एंड सिक्सटी फोर जीबी का इंटरनल स्टोरेज मिलेगा और आप मैक्सिमम दो सौ छप्पन जीबी तक का मेमोरी को इसमें लगा सकते हैं। ये इस फोन का बेस वेरिएंट है, इसका प्राइस फिलहाल के टाइम पे तेरह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपया है। मैंने आपको पहले ही बताया कि इस फोन का प्राइस बराबर ऊपर नीचे होता ही रहता है। दरअसल इस फोन को मैंने जब सेलेक्ट किया था तो इस फोन का प्राइस तेरह हजार दो सौ तीन सौ रुपया के आसपास में था। जब मैं ये वीडियो शूट कर रहा हूँ तो मैंने अभी देखा कि इस फोन का प्राइस थोड़ा सा बढ़ गया है। तो ऐसा है कि प्राइस ऊपर नीचे होता ही रहता है। तो अगर आप चाहे तो इस फोन को भी ले सकते हैं, अदरवाइज चलिए video में आप थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं अपने लिस्ट का अगला फोन का। तो अपने लिस्ट में अब आता है सैमसंग की तरफ से Samsung Galaxy F fourteen five G. अगर आपको एक अच्छा पावरफुल 5G phone चाहिए तेरह हजार के आसपास में तब आप इस फोन को भी ले सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, ये फोन एक अच्छा पावरफुल स्मार्टफोन है। क्या स्पेसिफिकेशन होगा इस फोन में, चलिए देखते हैं। अब तो प्लास्टिक बॉडी के साथ ये फोन भी आता है, प्लास्टिक का बैक, प्लास्टिक का फ्रेम दिया गया है। नाइन पॉइंट फोर एमएम का थिकनेस एंड दो सौ पांच ग्राम इस फोन का वेट है।
तो
डिजाइन वगैरह को आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा। इसके अलावा इनमें थ्री पॉइंट फाइव एमएम वाला हेडफोन जैक मिलेगा, ट्रिपल कार्ड स्लॉट भी दिया गया है जिससे आप दो सिम एंड एक मेमोरी कार्ड को एक साथ लगा सकते हैं। फेस अनलॉक का सपोर्ट मिल जाएगा, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट का सेंसर भी दिया गया है। और ये फोन वन वाई कोर 5.1 के साथ आता है जो कि एंड्रॉइड 13 पर बेस है। इसमें दो साल का एंड्रॉइड अपडेट और चार साल का सिक्योरिटी अपडेट मिलेगा। अगर आपको लॉन्ग टाइम यूज के लिए एक अच्छा स्मार्टफोन चाहिए तो इसके लिए ये फोन आपके लिए बिल्कुल सही होगा। अब डिस्प्ले की बात करेंगे तो इनमें 6.6 इंच का full HD plus LCD display देखने को मिलेगा। इसमें 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट एंड 480 निट्स का ब्राइटनेस दिया गया है और इसके ऊपर कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन भी मिलेगा। देखिए स्मूथनेस ठीक है बट ब्राइटनेस थोड़ा सा कम ज़रूर है बट हाँ इससे काम चल सकता है। I mean इस बजट के हिसाब से डिस्प्ले ठीक मिल जाएगा। अब बात करते हैं इस फ़ोन का कैमरा का तो इसमें डुअल रियर कैमरा सेटअप मिलेगा। प्राइमरी कैमरा पचास मेगापिक्सल का है सेकेंड कैमरा दो मेगापिक्सल का है और सेल्फी कैमरा वो तेरह मेगापिक्सल का है। प्राइमरी कैमरा का वन पॉइंट एट का अपर्चर है और आप रियर एंड फ्रंट कैमरा से मैक्सिमम टेन एटी पर वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं थर्टी एफपीएस पर। और सैमसंग का कैमरा है तो ऑब्वियसली ये इस फ़ोन का कैमरा बढ़िया मिलेगा। कैमरा से इस फ़ोन में कोई भी शिकायत वाली बात नहीं होगी। अब बात करते हैं इस फ़ोन का परफॉर्मेंस वगैरह का। इनमें एक्जीनोस थर्टीन थर्टी वाला एक अच्छा पावरफुल चिपसेट मिलेगा, जो कि यह एक फाइव जी चिपसेट है ये चिपसेट फाइव नैनोमीटर के आर्किटेक्चर पर बना हुआ है। और तीन लाख बीस हज़ार के आसपास इस फ़ोन का अंतुतु स्कोर भी है। तेरह हज़ार के बजट के हिसाब से नो डाउट प्रोसेसर एकदम तगड़ा लेवल का मिलेगा। मैंने आपको पहले भी कहा है, अगर आपको एक अच्छा पावरफुल फाइव फ़ोन चाहिए तब आप इस फ़ोन को भी ले सकते हैं। अब बात करते हैं इस फ़ोन का बैटरी का तो फ़ोन में पाँच हज़ार एमएच का नहीं बल्कि छह हज़ार एमएच का एक बड़ा सा बैटरा मिलेगा, जो कि सपोर्ट करता है ट्वेंटी फाइव वाट का चार्जर को।
हैं।
ये बैटरी जो है आपको अच्छा खासा बैकअप दे देगा, बट चार्जिंग में हल्का फुल्का टाइम ले सकता है। और रैम स्टोरेज की बात करेंगे तो इसमें फोर जीबी का RAM and one twenty eight GB का इंटरनल स्टोरेज मिलेगा और आप मैक्सिमम वन टीबी तक का मेमोरी को इसमें लगा सकते हैं। ये बेस्ट ब्रांड है इस फ़ोन का, इसका प्राइस फ़िलहाल के टाइम पे तेरह हज़ार चार सौ नब्बे रुपया है। तो अगर आपका बजट तेरह हज़ार के आसपास में है और आपको एक अच्छा पावरफुल 5G smartphone चाहिए तब आप इस फ़ोन को भी ले सकते हैं। एंड अब चलिए video में अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं अपनी लिस्ट का आखिरी फ़ोन का। अपने लिस्ट में आखिरी पोजीशन पे आता है रेडमी की तरफ़ से Redmi 11 Prime 5G। ये भी एक अच्छा 5G smartphone है एंड यह फोन फ़िलहाल के टाइम पे आपको ग्यारह बारह हज़ार के आसपास में देखने को मिलेगा और इस बजट के हिसाब से ये फोन एक अच्छा वैल्यू फॉर मनी स्मार्टफ़ोन भी बन जाता है।
तो
क्या स्पेसिफिकेशन होगा इस फोन का, चलिए जानते हैं डिटेल्स में। अब बेसिकली ये फोन प्लास्टिक बॉडी के ही साथ आता है, प्लास्टिक का बैक, प्लास्टिक का फ्रेम दिया गया है। एट पॉइंट नाइन एमएम का थिकनेस एंड दो सौ ग्राम इस फोन का वेट है। वेट और थिकनेस लगभग ठीक ठाक ही है। डिजाइन वगैरह को अपने हिसाब से देख लीजिएगा, डिजाइन वगैरह दिखने में भी ठीक लगता है। बाकी बात इनमें थ्री पॉइंट फाइव एमएम वाला हेडफोन जैक मिलेगा, डेडिकेटेड स्लॉट भी दिया गया है, फेस अनलॉक का सपोर्ट मिलेगा और साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट का सेंसर भी दिया गया है। यूज़र इंटरफेस की बात करेंगे तो एम आई यू आई थर्टीन के साथ आता है जो कि एंड्रॉइड ट्वेल्व पर बेस है।
है।
इसके अलावा डिस्प्ले की बात करेंगे तो इसमें साढ़े छह इंच का full H D plus I P S L C D display देखने को मिलेगा, जिसमें नाइनटी हर्ट्ज का refresh rate and two forty hertz का टच सैंपलिंग रेट दिया गया है।
गा।
फाइव हंड्रेड नीट्स का ब्राइटनेस एंड इसके ऊपर कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास थ्री का प्रोटेक्शन भी मिलेगा।
देखिए
इस बजट के हिसाब से स्मूथनेस काफी बढ़िया है एंड ब्राइटनेस भी ठीक ही है, इससे काम चल सकता है। इवन डिस्प्ले इस बजट के हिसाब से काफी बेटर मिलेगा।
कैमरा
कैमरा की बात करेंगे तो इस फोन के बैक साइड दो कैमरा मिलेगा। प्राइमरी कैमरा 50 मेगापिक्सल का है, सेकंड कैमरा डेप्थ सेंसर है जो कि दो मेगापिक्सल का है और सेल्फी कैमरा वो पांच मेगापिक्सल का है। प्राइमरी कैमरा का 1.8 का अपर्चर है और आप रियर एंड फ्रंट कैमरा से मैक्सिमम टेन एट्टी पर वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं थर्टी एफपीएस पर। खास करके इस फोन का प्राइमरी कैमरा बेटर मिलेगा और वैसे भी इस बजट के हिसाब से कैमरा ठीक है। बात करते हैं इस फोन का परफॉर्मेंस वगैरह का, तो इसमें मीडियाटेक डायमेंसिटी 700 वाला चिपसेट मिलेगा। ये चिपसेट जो है ना थोड़ा सा ओल्ड हो गया है। यह एक फाइव जी चिपसेट एंड यह चिपसेट सेवन नैनोमीटर के आर्किटेक्चर पर बना हुआ है। प्रोसेसर ठीक ठाक ही है, अगर आप इसमें हल्का फुल्का गेमिंग भी करना चाहे तो वो कर सकते हैं। एंड बैटरी की बात करेंगे तो फाइव थाउज़ेंड एमएच का बैटरी मिलेगा, जो कि सपोर्ट करता है एटीन वाट का चार्जर को। चार्जर को ज़्यादा खराब भी नहीं कह सकते और ज़्यादा बढ़िया भी नहीं कह सकते हैं। इस बजट के हिसाब से चार्जर ठीक है।
हैं।
रैम स्टोरेज की बात करेंगे तो फोर जीबी का RAM and sixty four GB का इंटरनल स्टोरेज मिलेगा। अगर आप चाहे तो एक्स्ट्रा मेमोरी कार्ड को इसमें लगा सकते हैं। और इस फोन का बेस वेरिएंट फ़िलहाल के टाइम पे आपको मिल जाएगा तेरह हज़ार के अंडर में ही।
हैं।
तो अगर आपको तेरह हज़ार के अंडर में एक अच्छा 5G Smartphone चाहिए तब आप इस फोन को भी ले सकते हैं।
तो
मैंने पांच सबसे बेस्ट 5G Smartphone को बता दिया है जिसे आप खरीद सकते हैं अभी के टाइम पे तेरह हज़ार के आसपास में। तो अब अपने बजट एंड रिक्वायरमेंट के हिसाब से इनमें से किसी को भी ले सकते हैं। ये सभी फोन एक अच्छा 5G Smartphone है इस बजट के हिसाब से। तो आज के लिए बस इतना ही। video अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और ऐसी video देखने के लिए हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं जो कि बिल्कुल फ्री है। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट video के साथ।